प्रमात्मा प्रगट होया अपने शबद देच। उमर दे अंदाजे लग जाने वेख के कपड़यां दा पता चलेगा पेने आया की है वेख के रंग रूग दा पता चलेगा वेख के इतना पता चलेगा इस्तरीय के पुरुष है बच्चा है कि जवान है गोरा है काला है सामरै कपड़े कैसे न और कुछ भी नहीं पता चलेगा ये मनुख की है ये मनुख की है रजो गुणिये, तमउ गुणिये सतो गुणिये, शांत मईये क्रोधी है, तार्मक है अधार्मक है, दुखी है सुखी है कुछ भी नहीं पता चलेगा हर मनुक प्रगट होंदा है अपने शबद दिच अपने बोलना दे रहा है शेक साथी साहब केंदे ने ता मर्दे सुखन ना गुफता वाशद एबो होनर ने हुफता वाशद जितने चिरतक पन्य दस दिन किसी दी बोल चाल ना सुनिये पता ही नहीं चल दा मनुक दा मनुक की कपड़ें तो दोखा लग सगदा है रंग रूप तो दोखा लग सगदा है लग दा है जो मनुक दा रंग है जो मनुक दा रूप है जो मनुकदे कपडे ने, जो मनुकदी उमरे, इस तो उस मनुकदे सुवाव दा अंदाजा नहीं लगदा, कुछ भी निए पता चलता, बोल चाल तो पता चलता है. प्रमात्मा प्रगट होया अपने शबत्तों मनु कदी होन प्रगट हों दिये शबतां तो बोल चालतों प्रमात्मा प्रगट होया शबत्तों उस शबत की है उस शबत नू जिना ने पकड़ेया ते समझेया बस उना नू अवतार कहें दे उन्हा अवतारां दे रहा ही शब्द प्रगट होया इस वास्ते अवतारां दा सरीर गुरू नहीं है वो शब्द गुरू है मल्ला पहला मल्ला दूजा, मल्ला तीजा मल्ला चौथा, मल्ला के इंदने मकान शब्द मकान बदलदा रहा है इस शब्द प्रगट होया पहले मकान दिछ मल्ला पहला फिर अवतारी पुर्ष्दिय सोचनी शब्द लंबे समय का कम करे जो मैं जाने हैं बहुत सारी दुनिया जान लवे जो मैं समझे हैं बहुते समझ जान के निने ज़त बारदा धन बंदे इनो प्रापत होंदा है तो मनुक उसनो चुपांदा है और एक शूमपणा मी पैदा होंदा है मैं ही चोटी दा धनवान बन जामां बाकी नहीं बाकी मेरी बराबरीते नहीं आने चाहिए राजनीती भी इस ते ही खड़ी गए राजने तक हमेशा उसे तो डरदा है जिड़ा उस दे पिछे खड़ा होंदा है नमबर दो ते उदी कोशिश होंदी है इसनो ऐसा धका मारी बाल्ट पिछे चला जाए क्योंकि जिड़ा मेरी पिछे खड़ा है एक कदम इसने पुटे है ते मेरी बराबरीते आ जाएगा और एक कदम पुटे है ते गे निकल जाएगा इस वासे राजने तक जिस जीने ते चड़के सिंगासन तक पहुंच देने उस जीने नो तोड़ देने उस पौड़ी नो तोड़ देने दूजा ना चड़े लेकिन जिस जीनें ते चड़के एक अवतारी पुर्ष परमातमा तक पहुंच दाए उस जीनें उस समार दाए शिंगार दाए ताके होर भी पहुंच दाए बस इनी हो भी है जो मैं जाने हैं सारा जगत जान लवे नौखन पृतमी दा भर्मन है गुरुनानिक दा आर जान लवे जो मैं रस माने हैं सारी रस मान लें जो अनंद मेरे को ले सारी मान लें जगा जगा उस शब्दणों सुनां दे रहे तो सरीर ते समय दा हिस साय Бर्द होगे है सरीर मैं फिर अर्ज कराँ तन चाय अवतार दाए देवी देवते दाए किसेदावीय है तननों काल खा जाएगा काल पाए ब्रह्मा बवदरह काल पाए शूजु अवतरह काल पाए कर विसन परगासha सकल काल का कियो तमासha समय दिच जो कुछ बने है मिटेगा सरीर समय दिच बने है काल दिच बने है इस वह से गुरू घर दिच कह दिता शरीर गुरू नहीं ये तो मिट जाना है फिर की करोगे फिर की करोगे शब्द लंबे समय तक कम करे उसे शब्द नो प्रवेश करा दिता गुरुनानिक ने लेने दे अंदर और धन गुरू अंगर देव जी मला दू जागा मकान दू जाया और शब्द हुन दू जे मकान दे तीजे मकान दे चौते मकान दे जोत ओहा जुगत से काया फेर पलट गया सिरी क्रिशन प्रगट होए गीता दे रहा है गीता नो एक पासे कर दो क्रिशन दी होँदनी प्रगट हो सकदी गुस्ताखी माफ हर मनुख अपने बोल देच प्रगट होँदै प्रमात्मा तक बोल देच प्रगट होए शबद देच कुरान दे राही महम्मद साब प्रगट होए ना निकल दी कुरान ते पतानी कितने संत भगत इस दुनियाच होए और केते तुदनू गावन से मैं जितना आवन नानी क्या विचारे हे प्रभू पतानी कितने आने तेनू गावे है तेरे नल जुड़ गए मुकत भी होए पर उना दे कदमा दे निशान जमीन ते नहीं बने कुछ बोले ही ने पर मातमा दे शबद नू प्रगट ना कर सके शबद ना अनंद मान सके शबद ना जुड़के मुकत हो गए पर शबद नू उस अनभव नू प्रगट ना कर सके जड़े प्रगट कर सके देन अवतार श्रेनीच ओ आ जान देन फिर भारत दे रिशी मुनिया ने वंड की ती ये चार कला अवतारे, अठ कला अवतारे, अनसा अवतारे, अनसमातर है अपने बोला दे रहीं किसे ने थोड़ा प्रगड कीता, किसे ने बहुत प्रगड कीता, किसे ने बहुत प्रगड कीता कोई सोला कला अवतार अवतार मैं फिर अर्ज करा परमात्मा तो शबद होया शबद तो संसार होया उस शबद की है जिस तो संसार होया है संसार आया है तो जिस शबद दे रही संसार आया है संसार उसे ही शबद दे रही वापस भी जाएगा उत्पत परले शबदे होए जो उत्पती उस्तों होई है चे परले भी उस्तों जिस दर्वाजे दे रहे ही तुसी गुर्दवारा सावदे अंदर आया है इसे ही दर्वाजे रहे ही बाहर जाओगे और किये शवद तो संसार आया है शवद दे रहे ही वापसी होएगे संसार दे अज नहीं, कल सव साल वाद हजारां साल वाद करोणां अरबा साल वाद पत्थर भी एक दिन जानंगे परमनूर बननगे मित्टी बननगे, बनस्पती बनन्गे पशूपक्षी बननगे, फिर मनुख बननगे फिर किद्रे जाके सादना तपस्या करके फिर परमात्मा दिछ परमात्मा होनगे सूरज किरन मिले जलका जलुहुआ राम जोती जोतर ली संपूर नतिया राम जिस शबद दे राही संसार आया है उसे दे राही वापस जमा उस शबद दी रूप रिखावी गुरु गुविन सिंग जी महाराज गुरु नानिक बगद कबीर सारे संत जन्दस देने उवंकार उवंकार एक धुन उपजे एक औराब अलापे गुरु अर्जन देवजी महाराज उवंकार आदमे जाना लिखियर मिटे ताएण अमाना पगद कबीर ओ अंकार आद कथने अनाद धनगुर वोविन सिंग जीवान फैर मुक्तसर में अर्श करां गुर्णानिक ने ते एकार तक ला देता है एक एही शब्द है ओ अंकार जिसनों जगता है जिसनों संसार है एक ओ अंकार दू जा नहीं है मनुक प्रगट होंदा है अपने शब्दां देना ही प्रमात्मा प्रगट होया है अपने शब्द देना है असी जो बोला रहा ही प्रगट होंदे है इन्हों आहत शब्द कहेंदे है आहद चोट तो जिड़ी आवाज पैदा हुए दो वस्तों दी चोट तो पमन मास्त ना भी ना लटकरां दीए आवाज बन दीए तो न बन दीए अक्खर बन के जबान बार प्रगट कर दें दीए दो चीज़ां दी टकराओ तो जिड़ी आवाज पने साड़े कन जो कोई सुन देने आहद शबद है आहद कहें देने चोट नो परमातमादा शबद किसे चोट तो नहीं पैदा हुए उस तो स्वें पैदा हुए इस वाज़े उसनों अनाहद कहें देने और वो शबद व्यापक है तेहें लोकां में शब्द रव्या है आप गया मनमाने उस शब्द वो शब्द संगीत मही है राग मही है संगीत रूगा के परगट कीता संगीत काराने वक वक साजां दे रहा है और इस साज सारे दे सारे पंज शरेनियां दे आजां देने पंज तरां दे तत वित घान नाद सुगर्श। तत तंती वित चरम का घण का सीका जान नाद शवद घट को कहें सुगर स्वास पैचान। तंती सास। सितार है, दिलरुवा है, बीना है। उंगलियां दे टकरावतों लोहे दे टुकडे दे टकरावतों धुन पैदा हुं दिये। वित चमर चमडे दे मड़े हुयत सास। फिर डातुओं नाड़णत तकरावतों धातुवारी दे टकरावतों भयाती। कडे दे ठाप मारी है, जड़ी आवास पैदा धुन पैदाुच्यवध कले नाद शवद कहें सुगर्श। शेनाही है मुरली है हार्मोनियम है या मनुख है इप पवन दे ठकराओ तो आवास पैदा उन्दी इन सुगर सबत करके कहें देन तत तंती वित चरम का घंका सी का जान नाद शबत सब घटको कहें सुगर सवास पैचान इप पंज तरह दे शबत ने ओजड़ा ओंकार दी गामन हारे केते राग परी संकैन केते गामन हारे दूर के हो जाओ भारत देच संगीत दे जनम दाते अवतारने संत जनने भारत दिछ साजान दे जनम दाते वी संत जनने अवतारी पुर्षन है हर अवतारी पुर्षनाल कोई न कोई साज जुड़े हुआ है और कोई न कोई संगीदी खास धारा भी जुड़ी हो खैर में लमका माना प्रमात्मा प्रगट है अपने शबत दे रहाएं जिस तरह मनों को प्रगट होंदा है अपने शबत दे रहाएं अपने बोलना दे रहाएं बोल दस देंदेने बंदा शांतमाई है बोल दस देंदेने बंदा करो देए बोल दस देंदेने धीर जवान है बोल दस देंदेने जल्दबाज है बोल दस देने ते महा करो दी बोल दस देने ते महा मूड है बोल दस देने ते सेन सूजवान बोल बहुत कुछ दस देने ता मर्दे सुखनना गुफता बाशद एबो उनरने हुफता बाशद प्रमात्मा अपने शबदे राही प्रगट है ऐसा शबद धरम दी साधने उसनों सुनना और जो सुन लवे गुरुनाल जुड़ गया है बस इनी गल है सोगुरु करो जे बहुर ना करना पगद कवीर सोगुरु करो जे बहुर ना करना ऐसे मरो जे बहुर ना मनना कहो कबीर में सोगर पाया जांका नाओं बेबे को सारा ग्यान सारा अनभव से शबद देचे सिर्व सुर्ट दा शबदना जुड़ना अनभव परकाश हो ज़ना मनुखने सिर्व गुरू तक पहुँचना है परमात्मा तक नहीं पहुँच सकता है शबदने परमात्मा देच लेन कर देना है मनुखदी मेहनत मनुखदी तपस्या मनुखदी साधना शबद तक पहुचना अलापे शबदनों गावे शबदनों गुरुतेक बादर साहब जी महाराज ते केंदेने जिना जिना बोला दिछ प्रमात्मा दे गुण जलक दे पैन, दाया है, बेराग है, समद्रिष्टी है, प्रेम है, निर्वैरता है, निर्वैता है, ऐसे ऐसे शब्दा नो गाना है, प्रमात्मा दे गुणा नो अपने जीवन दिछ प्रगड करना है, और जो नहीं गान्दा स खरस करना समाप्ती करना क्योंकि गुर्मुख प्यारेने जदेने एक शबद भी पढ़ना है प्रमात्मा प्रगट है अपने शबद दे रहें मुनुख प्रगट होंगा है अपने शबद दे रहें प्रमात्मा दे अखरी अर्थने प्रकाश जो प्रकाश दे रूप दे प्रम तो ही शबत दे रूज गुरु है और जो शबत दे रूब देज गुरु है और जो शबत दे रूब देज प्रमातम है और जो शबत दे रूब देज प्रमातम है और जो शबत नो प्रगट कर देवे उसनो अवतार के दिन दे दे गीता दे रहें प्रमातमा दा ग्यान प्रग प्रगत होई तो मुहम्मद साथ प्रगंबर बन गए अवतार श्री नीचा आगे धन गुरु नानिक देवजी महराज प्रभू दे बहुल खस्म दे बहुल प्रगट होई कदु प्रगट होई जब मनुखड dos अपना मंचुप हो जाए ते प्रमातमा दे बहुल सुनाई धेने यहुनों सुनाई देन लग पैन संथ है भागत है पर जड़ा सुन के प्रगट भी कर सके उन्हों अवतार केंदे प् अवतारी पुर्श एक छोटी जी गाथा दे रहा ही मैं इसनों सपष्ट करके समाप्ती कर दें जैसे हर नाकष्टे घर भगत प्रेलाद गुरुगरन साब जी माराज दी बानी केंदी ये कल्ली दर्ती देच जे में कमल दा फुल पैदा हो गया है कल्ली दर्ती देच हर नाकष्टे घर इन्ना वड़्डा भगत इस तरह औरंग जेव दे घर जेवल नसा पैदा हो गई सी उदी बच्ची बड़ी दार्मक सी जिस तरह दुष्ट हर नाकष्ट दाए बच्चा ब्रमगे नहीं होया है इस तरह महान जालम उस बादशादी बच्ची बड़ी दार्मक सी शेयद आपनों पतावे इन्हे उपनिश्टांदा तजर्मा जो है ट्रांसलेशन कीती सी परशिन देच तर्जमा कीता सी परशी दे लिखेज दे गरंतमिल देने लकलो मेजम देच और फिर इसने कुरान नो ढालेया संस्क्रित देच और तुसके खुद नंदाजा लाओ और कवता देच डालेया लजम देच इन्ने विद्वान सी इदे विद्या भरे बहुत सारे बोलने किसे वक्त होया थोड़े समड़े रखांगा मुक्तसर इदे बोल एक फकीर को गांदे आओया एक फकीर ने सुने लंबा चोड़ा इत्यास इतना मतासर होया इतना परभावत होया उन्हें अरजी दे देती औरंग जेब दे दर्वारच अखे जिस देंदर ऐसा खुदाई अलहाम प्रगट होया है मैं उदी जारत करनी है मैं उदे दीदार करनी है उन्हें इसलामी शरादा बावंद तेरा साल दी बच्ची हो जाए इसलाम दे बुरका पेडा दे दे पढ़देच रख दे जेब न शाथ चाली साल दी होगी सी और अग जेब ने सादी नी कीती सी कारण तिन्हें पर आमार देते भतीजें मार देते पे उन्हें जेल दे तरबा तरबा के मारे या फिर ख्याल आया बचीदा मैं व्या कर देया कि दिरे जवाई मेरे को लताखत ना खोल लेए नहीं कीता व्या जेब लनसाद ता जिन्दगी कौरी लेए जेब लनसाद एक कुछ संसकार ते दूजा उसने ए देख लेए पे उने मेरा घर ते वसाना ने मैं अपने हिर दे घर दे खुदानू के उना लेवाई बंदगी करन लगए अठे पैर नाम जपन लगए कुरान दी तलावत कर दिये तस्वी फेर दिये अल्ला हू अल्ला हू जब दी रेंदी और जिड़ा मनू कितनी मैनद करे इतनी साधना करे तो कुछ ना कुछ ते रस कुछ ना कुछ ते अन्वोस दी जिनगी ज़ प्रगट हो दे प्रगट हो दे उदे बोलान दी बरकत आ गए उदे बोलान दी सत्या आ गए उदे बोल मतासर करन लगए ओ फकीर इतना मतासर हो है उन्हें अर्जी लिख लेती और औरंग जेव आपे तो बाहर हो गया बेर ने जुरत किस तरह की थी थी लेकिन फकीर मनियां पर मनियां फकीर से मुसल्मान जिस दी कदम बोसी हासल करना देज़ा फकर महसूस कर देज़ा नहीं मैं पुछांगा जेव लनसा को कल आवें तोर देता महला दे अंदर जैसे आया ते मत्वे ती तीवडी वेक के वट वेक के जेव लनसा ने पुछले अब्बा हजूर मिजाजते ठीक ने गल की है इतने उदास इतना चेहरा थोड़ा कुमलाया है अरजी यगों रख देते उस अरजी नो पढ़के बोला नो पढ़के जेव लनसा हस खईव औरंग जेव केंदा है बेटा तू ते इस तरह हसी है जमें किसे मूरक ते हसी दाए जेव लनसा केंड़ी ये अक्षर लिखन वाला कोई बहुत स्याना हो नहीं सकता औरंग जेव केंदा नहीं होते फकीर है बड़ा पड़ा लिख है बड़े उस्दे खलीफे चेलेने हैं उदी कदम वोसी हासल करन देच लोगी फकर महसूस कर देने हैं उते महान हैं जेव लनसान एक दलील बड़ी परबल देती है अबा हजूर अखदेच कोई रड़क पैजाए और खास करके दोमें अख़ाच कोई कंकरी पैजाए अख़ाँ वेखन तो असमर्थ हो जान दी हैं फिर वो कंकरी अख़ाँ नो नहीं दिखाई दें दी दूजे नो कहना पेंदा है मेरी अख़च की पैग अख़देच ये तोफिक नहीं देखन दी मैं उस फकीर नो दसांगी तेरी अख़च एक कंकरी है तो और कड़ावी है उस अरजी दे थले एक शेर लिख दिता इरान अवानिस्तान भारत देच पाकिस्तान देच बंगला देश इस शेर बड़ा मशूर है शायराँ दी दुनियाच विदवानाँ दी दुनियाच दरसुखन पिन हाँश दम दर बरगे गुल मानें देबू अरचे दीदन महलदारी दरसुखन बीन अदमरा इस शेर लिख लिख लिता अख्या बापू ऐ अबबा हजूर दे देना उस फकीर नो शर्मसार होएगा रोएगा दरसुखन पिन हाँश दम दर बरगे गुल मानें देबू अरचे दीदन महलदारी दरसुखन बीन अदमरा इद जो कुछ ओ कह रही है मुक्तसर में अर्जगरां दो मनुख एक बगीचे दे को लो लंगे जा रहे हैं बगीचे दे चारों पासे फसील है उची दिवार है बगीचे इच बड़े सुन्दर सुन्दर फुलन है महक बार आ रही है एक कहिंदा है कितनी मधुर सुन्दर महक आई है गुलाब दी तूसरा कहिंदा कित्थे है गुलाब कहिंदा होवेगा किदरे सानू महक आगी दिल दिमाग मुट्र हो गया अग्गे जाके और फिर कहिंदा कितनी मधुर कितनी सुन्दर महक आई है नर्गिश दी चमेली दी मोगरे दी पर एकितने फुल होणगे किदरे महक आई है मुट्र हो गया जेबल नो साकें दिये जिसनू महक देच फुल दे दर्शन नहीं होए जिनू सुगंदी देच फुलना दे दर्शन नहीं होए उन्नो फुल दे दर्शन करनगा कोई हक नहीं कोई हक नहीं ऐखेए अपने और देखेए ये मैंख फुल्डे चे ते फुल्ड तो प्रगटोंदीये इस तरह बोल मेरे अंदर संते में बोलां दे रहा ही बार प्रगट हो या तो मेरे बोलां चा मैंनो नहीं देख सके दर सुखन पिनहां सुदम दर बरगे गुल्मान अंदे भो हर्चे दीदन महलदारी दर सुखन भी नदमरा कटाक्षवी कीता लगदाय तेनू जुकाम है नजला है तेनू सुखन्द नहीं आई महक नहीं आई तो पूरा मुत्तर नहीं होया प्रमात्मा प्रगट है अपने शबदिच शबदिच प्रभूदी जलक ना मिले ऐसा हो नहीं सगदा शबद नल जुड़ना कटना है जुड़ना कटना है क्यूंके शबद वेखन दा विशा नहीं है ते मनुख ज्यादा प्रभावत होंदा है वेख के शबद वेखन दा विशा नहीं सुनन दा विशा है ऐसलो गुर्णाने के देवजी महराज करने दोनमे right daiान में जाने आगुर्मक अकत कहाने अज़े दिन जद धन गुरुगन सेभ जी महराज दा, गुरु अरजन देवजी महराज ने संबादना करके प्रकाश की था पोथियां सारियां संग्रे करके लंबी चोड़ी दास थाएं ते कता है उस दिन एक कता हो ये दरवार साव देश उस तो बाद कता दरवार साव देश नहीं हो इबार हो ये मंजी साव पाई गुरुदास मंजी साव कता कर दे रहना है और उसे ही याद दिछ अजे तक कथा हों दिए है पर एक कथा उस दिन गुरु अरजन देव जी महराज ने दर्वार साव देंदर आप की ती ओ जड़ी कथा है कभी संतोग सिंग जी ने गुरु पर सूरज दिछ लिखी है मैं थोड़े सामने रखा सेव थे केंदने सत्गुर के सरीर हैं जो सब थान समें सब नांदर से हैं मेरा जड़ा सरीर है यह दे दर्शन सारी जगा ते कोई ने और यह आज है ते कल नहीं ने सत्गुर के सरीर हैं जो सब थान समें सब नांदर से हैं हर जगा इस सरीर दे दर्शन नहीं कर सकते और हर वक्त भी नहीं कर सकते। गुर्ण थरिदा गुर्ण को एव जानों उत्तम हैं सब काल रहें। गुरू दी आत्मा प्रभू दी जोत गुरू गुर्ण सावनों करके जानों उत्तम ने हर समेदिच ने हर जगा तेने। जंगल देच बैठके अगर जब जी सावदा पाठ किसे ने अरंब कर देता है गुरू मेरे संग सदा है ना ले सफर देच है सुकमनी सावदा पाठ अरंब कर देता है गुरू मेरे संग सदा है ना ले कारदिच बैठा है कांदिच बैठा है इने रहरास सावदा जब शुरू कर देता है तो गुरू मेरे संग सदा है नाले जो सदा संग नहीं हो प्रभू भी नहीं जो सदा संग नहीं हो गुरू भी नहीं है ऐभी मैं रज़ कर दिया परकाश दे रूप देच प्रमातमा सदा संग है शबत दे रूप देच गुरू सदा संग है उस सदा संग गुरू दा अजदे दिन हरीम अंदर साव देच धन गुरू गुरन साव जी महराज दे रूप देच गुरु अरजन देव जी महराज ने प्रकाश की ता ते आखिया मेरे सरूब ते साहब है देरत मेरे सरूब तो वड़ा करके जाना मैं खुद पुजा रही है मेरे सरूब ते यांते है देरत साहब जान अदायब कहा हूँ ते मेरे साहब ने मैं ना उलाम है मैं खुद पुजा रही है गुरु अरजन देव जी मेरे सुरूप तो बड़ा करके जानना मैं खुद पुजा रही है गुरु अरजन देव जी भारत यहो शबद है जो प्रमातमा तो आया इश्वर तो आया जिस शबत तो सारा संसारा है उस शबत जिसनों सुनाई दे जाए संत है भगत है और जो सुन के प्रगड कर देवे ओ आवतार है महराज केंदर मैं चुप हो गया मैंनों जो कुछ सुनाई दिता है ब्रेमंड देच जगत दे लोको तुसी सुन लो जैसे मैं आवे खसम की बाणी तैसड़ा करीं ग्यानवे लालो खदीजा ने महम्मद साहब नो सुन के किया कि बोल थोड़े नहीं हो सकते है इतने तर्तीब देच और इतने ग्यानमई और इतने रस्दाएक कि थोड़े बोल नहीं हो सकते है मुहम्मद से ह्थाव दी अ क्हाँ भरियां या फिरांसं अश्क बार अक्हाँ अलं कहा है खदीजा तू ठीक समझें मुहम्मद पै चुप कर गए है, शैसा हुड़ नहीं भूल सकेगा जो तू सुने है ये खदानु फिर री सुने है मुंम्मト ने हुणि नहीं बोल सकेगा मुंम्मत ते चुप करेगे गुरुना ने के देव जी महराजे के मिन हो आपव बोलना जानदा होके हा सब हुक्माब उनते में बोलना जानदा नहीं कल खतम और जो कुछ बोल दा खसमी बोल दा प्रमातमा बोल दा इश्वर बोल दा उस इश्वर दे बोल सुनने जिसनो नसीब होन खुश किसमत है ति जिसनो जुड़ना नसीब होए वोती जीवन मुकत होगे वोती जीवन मुकत होगे इतनी सेवा प्रवन करने और एक शेवत सुना अनन्साबदा पाठ ते समापती रोज अठ तो नौ दास थोड़ी सेवा करेगा गालबन थरस डे तक वीरवार तक उमिदे आप समय से पहुंच के सद्गुर्दी हाजरी भरोगे बुल चुगदी शमा तुसी बड़े कागरता नल टिकाउनल सरों ने कीता है बार बार सारे आदा धनवाद फत्व प्रवान करने वाई गरोजी का खालसा वहजी थी फत्व फत्व पन्जन ते रा नामजी दुख पन्जन ते रा नामजी